आलिब इलम तहरीक के माशालला से नामवर लीडर और सियासी रहनुमा और पाकिस्तान में आईन की हुक्मरानी के लिए मुसलसल कोशा रहने वाले मुहतरम आबिद असन मंटो साब से के वो आएं और मुहतर स्वारतीन और हजरात बहुत शुक्रिया डॉक्टर गुल्जार का और बीना का और हुमन राइट्स कमिशन का जिन्होंने क्रीबं तिरेपन साल के बाद मुझे डॉक्टर सर्वर के रूब रूब कर दिया जब मैं उनको जानता था या जब हमारी आखरी कभी मुलाकात होई होगी तो वो डॉक्टर तो नहीं थे अगर चहारा आदमी जो मेडिकल कॉलेज में दाखिल होता है वो फस्ट इयर से ही डॉक्टर कहलाता है इस इतबार से शायद उनको डॉक्टर सर्वर उस वक्ट भी कहते थे लेकिन हमारी मुलाकात बिल्कुल ही दूसरे दूसरी सता के उपर हुई थी ये भी एक अजीब बात है कि इन 52-53 सालों के बाद जब मेरी आखरी दफ़ा उनके से मुलाकात हुई पहली मुलाकात का जिकर में कुछ देर के बाद करूँगा और बीच वाली मुलाकातों का भी कुछ जिकर करूँगा लेकिन जो आखरी मुलाकात हुई वो तो 1955-56 के बाद कभी नहीं हुई उसके वही आखरी मुलाकात थी अब जब मैं इस वक्त यहां आपके सामने खड़ा हूँ और जब पहली मुलाकातों मैंने अखबार में पढ़ा था कि डाक्टर सर्वर इंतकाल कर गए और फिर डाक्टर गुल्जार ने मुझे कहीं कहा कि वही उनके लिए एक तकरीब मुकर मुनकद होनी चाहिए पिर बी तो मैं यह सोच रहा था कि क्या चीज़ है निस्फ सदी से ज्यादा मैंने मेरी उनके साथ कभी मुलाकात नहीं हुई अगरचे किसी दूसरे इतवार से मुलाकात तो हुई इसलिए कि जब उनकी बहन यहां पे लहौर में आई शाहिदा तब उनके हवाले से उनसे मुलाकात एक गाइबाना तरीके से हुई लेकिन बरायरास कभी ना उनसे गुफटगू हुई ना मुलाकात हुई और जब भी ना आई तो पहली मरतबा उन्होंने मुझे खत लिखा इन सालों के बाद जिसमें कहा कि मेरी बेटी वहां आ रही है उसका ख्याल रखें मगर मैंने उनका क्या ख्याल रखना था वो हम सब का ख्याल यहां पर रखती थी तो वो खुद ही एक जिन्दा मुखलूक थी उनके लिए तो किसी दूसरे को ख्याल लखने की जूरूरत नहीं थी तो बस ये आखरी बात थी खत उनका जो मुझे मिला लेकिन मैं यह सोचता हूँ कि शायद स साथ हो जो दूसरे साथी थे और जो सिर्फ कराची में नहीं थे पंजाब में भी थे जैसे कुछ लोग इन लोगों से जो मेरा उस जमाने में रिश्टा जुड़ा वो शायद बात के तमाम उन साथियों दोस्तों और प्लिटिकल वर्कर्स के साथ नहीं जुड सका है जो ए बाहद हमारे साथ काम करते रहे हैं तो मुझे यह ख्याल आता है कि उस वक्त की उस तालुक में क्या खसूसियत थी जो बाद में नहीं बनी तो मैं यह नतीजा निकालता हूँ और वो मैं आपको बियान करता हूँ और वो DSF जो Democratic Students Federation है उसके बनने के बारे में भी उसका जिकर मैंने करना ही था कि हम सब लोग जो थे सर्वर, सर्वर के साथ कुछ और दोस्त जो कराची में थे और पंजाब में मेरे से इलावा कुछ और लोग और नाम अभी जमान खाने आपके सामने दिया है उनमें फैसलाबाद में अन्वर चाधरी थे जो मेजर इसाग के छोटे भाई थे, सैफ खालत थे, मामूद आइमद थे, और लहौर में बशीर जफर जो बाद में वकील बने अब इंतकाल गा, यह सब लोग इंतकाल कर चुके हैं वो थे और फिर मनसूर मलत थे जो बाद में, वो भी मौजूद हैं, वो पीबल्स पार्टी में चेले गए और इसके लीडर बन गए, हम सब लोग किसी ना किसी वास्ते से उस वक्त की कॉमिनिस्ट पार्टी के रुकन थे कॉमिनिस्ट पार्टी उनिस्ट आटालीस के अवाखर में बनी, असरे नौत बनी, यह पार्टीशन के बाद, जब सजाद जहीर यहां पे आये और उनने री और्गनाईज़ उसको किया, सेंट्रिल कुमिटी बनी, और उनिस्ट आटालीस में मैं उसका मेंबर लिया गया, यह लिया गया का लफज़ आप याद रखें, इसलिए कि कोई आदमी उस वक्त अज़ खुद जाके कॉमिनिस्ट पार्टी का चाराने का मेंबर नहीं बन सकता था, उसको लिया जाता था, और लिया जाने के रास्ते में कई कड़ी मनजलें थी, कई तरीके से उसको परका ज कराची में तैकिये होंगे, और उनके साथ ही उन्हें यह सारे मरहलें तैकिये होंगे, और वो सब भी कॉमिनिस्ट पार्टी के मेंबर वहां पे बनें, और यह 1949 के जमाने में ही, यह सारे लोग मेंबर बनें, 1949 यह पचास में बनें होंगे वो, डाक्टर सर्वर कुशरसाब मैं 1949 के अवाखर में बना। पार्टी ने हमें ये कहा कि आपको पाकिस्तान के अंदर भाएंबाजू की तलबा की एक तहरीक की बन्याद रखनी चाहिए। ये को मुझे नहीं कहा ये शायद सर्वर को इन्फरादी तार पर नहीं कहा ये पार्टी ने फैसला किया और हम सब लोगों ने अपनी अपनी जगे पे मैं राबल बिंडी में था और अनवर चौधरी और सैफ खालिद और महमूद वगयरा सब लोग जो थे ये फैसलाबाद और मिंट गुमरी जो उस वक्त कहलाता था साहीवाल उसमें थे और कुछ लोग लहौर में थे ये सब लोगों ने अपने अपने हवाले से अपनी अपनी पार्टी की यूनिट के निगादाश्त में स्टूड़न्स की इस जमात की बनियाद रखी ये अलग लग थी रावल अपनी निगादी में डेमोक्राटिक स्रूडन्स फरडेशन उनियस सो निगादाश्त के आखर में बनी पंजाब के दूसरे शहरों में सानपचास के आघाज में बनी कराची में भी इसी ही जमाने में बनी और फिर पार्टी ने ये फैसला किया कि इन सब लोगों को जिन को हम पुराने जमाने में कॉमिनिट कहा करते थे आजकल कुछ रिवाज नहीं है तो ये सब लोग जो थे जहें वो कॉमिनिस पार्टी की तरस से डियस एफ बनाने और इसकी तामीर करने में काम कर रहे थे इनकी एक मीटिंग की जाए ताके सारे पाकिस्तान की डिमोक्रिटिक स्टूडन्स फेडरेशन जो है उसको मुनिजम किया जाए तो ये मीटिंग लहौर में हुई उस दफ्तर में हुई जिसको आप मैसे कई लोग जानते हैं हमीज अखतर साब तो जानते हैं पुराने लोग जानते हैं नए लोगों ने सुना होगा जिसका नाम है 114 मेकलोड र ता और वहीं पे पार्टी के कुलवक्ती लोग भी रहते थे उस दफ्तर में मीटिंग हुई और हमारी इस मीटिंग के इन चार जो थे जो इस सारे तालिब इल्मों के सेल को या सेंट्रल ग्रूप को कमांड करते थे या इसको कंट्रोल करते थे वो परफेसर एरिक सिपरीन थे जिन्हों ने कई घंटों की उस मीटिंग को लीड किया और उसके अंदर मुख्लिब किस पेमानों पर डिसकेशन हुई वहीं पर ये फैसला हुआ कि DSF की एक Central Body बनाई जाए और उसमें ये फैसला हुआ कि सर्वर जो हैं वो इसके General Secretary होंगे जो बाद में वो बने ये जो हमारा रिश्टा था या या ये पहली मुर्त मुलाकात है मेरी जब मैं दूबदू सर्वर के सामें हुआ कई घंटे हम अकठे रहें लेकिन हम सिर्फ दो अकठे नहीं थे कई लोग थे उसके अंदर मौजूद लेकिन उस सारे में जिस संजीदगी और जिस कुमिट्मेंट के साथ सर्वर ने पार्टिस्पेट किया एक निसमतन डिफरंट एटमोस्फियर में क्योंके लहौर में थे जहां उनका और शायद को जानने वाला उस वक मौजूद नहीं था और हम सब लोग तो सर्व पंजाबी थे तो आजकल तो ये भी बहुत सवाल है कि कोई कराची से आया को पंजाब से आया है को पंजाबी है या सिंदी है या बलोच है या फुलाँ है हम सब कॉमिनिस्ट थे और हम सब कॉमिनिस्टों की हैसियत से अकठे बैटे हुए जो बात significant है और जिसका जिकर यहां भी आया कि बाद में NSO बनी है, NSO बनी है, आज किल कई किस्मों की students organization असरे नौ मौ बनने की कोशिश कर रही है, कुछ तालेवल लीडर यहां भी मौजूद हैं, जिनको मैं जानता हूं कि वक्तन वक्तन हमारे पास भी आते रह अच्छी या बुरी, एक नुक्ता नजर, clarity of mind, सोच के अंदर किसी किसम की पैचीदगी और कश्मकश नहीं, कोई खेंचातानी नहीं, यह उसका एक खास पहलू था, a discipline, जो पार्टी ने फैसला कर दिया है, वो फैसला आपको पूरा करना है, अगर इखतराफ है तो पर एकतराफ करें, आप अपना ब으면 अख़बार में नहीं चाप सकते, अब अखवारात आम है, मीडिया आम है, ब्यान आम है, तस्वीर भी आम है, और फिलमें भी बन जाती है, इसलिए हर आदमी अपना ब्यान देने में आजाद है, यह आजादी अची भी है, लेकर एकितन से बुरी भी है कि समाजी तबदीली की जद्द जहद के लिए जिस डिसिप्लन की जरूरत है उस से ये बिलकुल आजाद हो जाती है तो ये उस जमाने की एक खसूसियत थी और इस खसूसियत का हवाला सर्वर के साथ मैं इस वक्त देता हूं जब हमने 1954 में डिएसफ के बाद खसाए औल पाकेस्तान स्टूडन्स और आर्गनजैशन बनाने की कोशिष की जिसको एफ सो कहा गया और ये दिसमबर 1954 में कराची के कार्टरक धाल में इसका अجलास मुनक्ट किया गया सारे पाकεस्तान से और सारे पाकेस्तान का मतलब मशरकी और मगरबी दोनों पाकिस्ता सिमंदूबीन उस जल्से के लिए अकठे हुए थे. मश्रीकी पाकस्तान से, मश्रीकी पाकस्तान की अवामी लीक की तालेबलम जमाद जो थी उसके रुकन उसमे शामिल थे. जो दोनों इत्वाक से गौमिनिस पार्टी के भी रुकन थे. वो भी उसमें मौजूद थे हिंदुस्तान से एक डेलीगेट यहां पे आई जो गालबान अलीगर से आई थी और वो उस वक्त All India Students Federation जो पार्टी की एक वहां पे तालब बिलम जमात थी उसके साथ तेलोक रखती थी उनका नाम आलिया इमाम था वो अभी पाकिस्तान में आ चुकी है और यहां डाक्टर आलिया इमाम के नाम पर वो इसलामाबाद में रहती है अब वो उनके ख्यालात वो नहीं हैं जो वो उस जमाने में थे तो वो वो भी थी वहां पे ये सारे लोग जो हैं इनको कार्टरक हाल में 25 दिसम्बर की सुभो के वक अपनी कॉन्फरंस करना था कॉन्फरंस से पहले हम सब लोगों की यानि हम सब लोगों का मतलब ये है कि कॉमिनिस्ट पार्टी के वो रुकन जो इस एपसो के पीछे काम कर रहे थे और जो DSF से वाबस्ता थे उनकी एक मीटिंग रात भर हुई